तो नमस्कार दोस्तों स्वागत है वार फिर से हमारे इस नई वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आपके पास MI11X या फिर MI11X PRO मुबाइल है और आपको नहीं पता है किस तरीके से इसमें किसी भी एप्स को डूवल एप्स चलाते हैं यानि आप डूबल एप्स को चला सकते हो बिना कोई दिक्कत के यहाँ पर एक option दिया जाता है आपको dual apps का तो वहाँ पर आप किसी भी apps का dual कर सकते हो यानि कि clone बना सकते हो तो चलिए जुस्तों बिना टाइमेश्ट की बीडिय को शुरू कर देते हैं और जानते हैं कैसे आपको dual बनाना है तो simply आपको चले जाना है अपने mobile की setting में और setting में जाने के बाद आपको यहाँ पर search बार में लिखना है clone तो clone search बार में लिखना है आपको जिसे लिखोगे तो यहाँ पर एक option आपको आजाएगा dual apps का नाम से तो यह वाले option पर आपको क्लिक करना है उसके बाद यहाँ पर देखे आपके पास सारे के सारे apps आजाएंगे अब इन में से जिसको भी आपको dual करना है कोई दिक्कत नहीं है simply आपको एक click में आपका जो app है वो यहाँ पर dual बन जाएगा यहनि clone बन जाएगा तो यहाँ पर मैं चाहता हूँ कि मैं whatsapp का बना लूँ एक तो चलिए मैं whatsapp पर click कर देता हूँ यहाँ देखे एक option आपको मिला है dual apps का तो इसको आपको enable कर देना है और जैसे एक enable करोगे तो यह बो लेगा turn on तो simply आपको turn on कर देना है इस पर click करने के बाद आपका whatsapp जो है बिना किसी app को download किये तो दोस्तों अब मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर मेरा जो whatsapp है वो clone हो चुका है यहाँ पर आप देख सकते हो यह मेरा जो clone है और यह वाला जो main whatsapp है तो इस तरीके से दोस्तों आप यहाँ पर किसी भी apps का clone बना सकते है